हेलो एवरीवन, इस ड्रामा के पार्ट थर्ड में आप सभी का स्वागत है। उससे पहले अगर आपने इसके बाकी के दो पार्ट नहीं देखे हैं तो I suggest पहले आपको उसे देख लेना चाहिए। So let's begin the explanation. इसकी स्टार्टिंग सबसे पहले यान जी और लीवेई से होती है। यान जी फर्स्ट प्रिंस को वापस पैलेस लेने के लिए जाता है, जो कि काफ़ी सालों से अपने सारे फैमिली से दूर रह रहे होते हैं। यहाँ पर लीवेई प्रिंस की वाइफ से मिलती है। यहाँ पर हम देखते हैं कि इनके पास बहुत सारी वाइफ रहती हैं जो कि उनकी ज़रा भी रिस्पेक्ट नहीं करती। यहाँ पर लीवे को बताती हैं कि तुम्हें पता है कि आखिर हमारे हस्बैंड कितने ज़्यादा स्टूपिड हैं, और हम बात करें तो वो उसे एन स्टूपिड कहकर बुलाती हैं और कहती हैं कि उसने हम सबका दिमाग खाया हुआ है, उसे तो पता है, उसे तो हम लोग याद भी नहीं रहते कि कौन उसकी वाइफ है कौन नहीं है, इसीलिए हम जब चाहें अपनी प्लेस एक्सचेंज कर लेते हैं जब हमारा मूड नहीं होता उसके साथ रहने का। हम बात करें तो फर्स्ट प्रिंस की एक वाइफ बर्थडे रहता है, तो यहाँ पर वो सभी लंच करते हैं और काफ़ी मजाक उड़ाते हैं अपने हस्बैंड का ही, और लीवी से कहती हैं कि तुम्हारे हस्बैंड ठीक हैं, कम से कम वो तुम्हारा ख्याल तो रखते हैं, हमारे वाले को तो हमारी चिंता ही नहीं है और हम भी उसकी ज़रा रिस्पेक्ट नहीं करते बिकॉज वो है ही इतना अजीब। आज इस वाइफ का बर्थडे रहता है, वो कहती है कि आज मेरा बर्थडे है तो वो ज़रूर मेरे रूम में आएगा, मुझसे ये कह देना कि तुम्हारे पीरियड्स चल रहे हैं, फिर वो तुम्हारे पास नहीं आएगा। तभी यहाँ पर लेवी सारी बातें नोट करती है और यहाँ पर वो कहती हैं कि तुम्हें भी इसकी ज़रूरत है। लेवी कहती है कि हाँ, मुझे भी अपने हस्बैंड से दूर रहना है। तभी वो कहती है कि चिंता मत करो, हम तुम्हें इस बात में एकदम माहिर कर देंगे, हमारा वाला तो स्टूपिड है, तुम्हारा वाला स्टूपिड नहीं है, पर उसे बना लेना, और स्टूपिड हस्बैंड ज़्यादा अच्छे रहते हैं दिमाग वालों से। तभी लेवी कहती है कि हाँ, हो सकता है। इसके बाद यान जी की बात फर्स्ट प्रिंस मान जाते हैं और जाने का डिसाइड करते हैं। यहाँ पर अपनी वाइफ्स को देखते हैं तो सबको एक लाइन में लगाकर टेस्ट लेते हैं कि आखिर कौन मेरे साथ जाएगा। सभी जाने से मना कर देती हैं और सभी की सभी टेस्ट में फेल हो जाती हैं कि किसी को भी नहीं जाना, बिकॉज उस स्टूपिड के साथ किसी को भी ट्रैवल नहीं करना। उसके बाद ली वेई और यानजी दोबारा अपने पैलेस में आ जाते हैं। ली वेई को वही घास फूस खाना पड़ रहा होता है बिकॉज यानजी की तबीयत थोड़ी ख़राब नहीं रहती और उसका तब से किचन में जाना भी अलाउ नहीं है जब से उसने उस रात वो स्पाइसी खाना खाया था। इसके बाद जैसे तैसे अपना दिमाग लगाकर वहाँ के शेफ़ को ही पटा लेती है और कहती है कि दरअसल मैं आपको एक विन टू विन सिचुएशन बताती हूँ, आप मुझे बस किचन में आने दीजिए, इसके बाद मैं डिशेस बनाऊंगी, मैं काफ़ी अच्छा खाना पकाती हूँ और सारा क्रेडिट आपको मिलेगा और उसके बाद माय लॉर्ड आपसे खुश हो जाएंगे और मेरा काम भी हो जाएगा। इसके बाद जैसे तैसे शेफ़ मान जाता है और जब ली वेई खाना बनाती है और शेफ़ लेकर जाता है तो वो यानजी को बहुत पसंद आता है और वो शेफ़ को बहुत ही ज़्यादा प्रेस करते हैं। इसके बाद शेफ़ तो फूले नहीं समाता और कहता है कि ठीक है, अगर योर हाइनेस चाहती हैं कि वो खाना बनाए और सारा क्रेडिट मैं ले जाऊं तो इसमें बुराई क्या है। हम इन सभी को देखते हैं जो कि साथ में बैठ के खाना एंजॉय कर रही होती हैं और काफ़ी शोर भी कर रही होती हैं। तभी यहाँ पर मोमो की एंट्री होती है और ये वाली मोमो को ज़्यादा ही स्ट्रिक्ट रहती हैं। इसके बाद वो सभी को डांट लगाती हैं और कहती हैं कि तुम्हारे हस्बैंड्स ने तुम्हें कुछ सिखाया नहीं है क्या, हाँ पुरानी वाली मोमो थोड़ी कम स्ट्रिक्ट थी, पर अब मेरे आगे तुम्हारी चालाकी नहीं चलेगी। इसके बाद वो सभी को किचन में लेक्चर्स देने लगती हैं कैसे खाना बनाया जाता है। तभी हम जैंग को देखते हैं, जिसका दिमाग खराब हो रहा होता है कि आखिर ये मोमो कितनी अनोइंग है। आफ्टर दैट जब वो मोमो को ज़्यादा ही चिल्लाने लगती है तो जैंग से रहा नहीं जाता और वो जाकर उसके मुंह में सब्जियां घुसा देती हैं और उसके बाद मोमो के ऐसी की तैसी हो जाती है। आफ्टर दैट इस बात के लिए इन सभी को पनिशमेंट भी मिलती है, मतलब हाउजिया को छोड़ के ली वेई और जियांग दोनों के ही मिलती है और इनके पैरों पर दरअसल डंडे मारे जाते हैं। इसके बाद इन सभी को पनिशमेंट तो मिल जाती है। आफ्टर दैट जब हांची को पता चलता है लीवी के साथ क्या हुआ तो वो लीवी को लेने के लिए पहुंच जाता है। आफ्टर दैट मोमो से कहता है कि प्लीज़ मेरी वाइफ से दूर रहिए। इसके बाद हम जियांग को देखते हैं जो कि ऐसे प्रिटेंड कर रही थी कि जैसे कुछ हुआ ही नहीं। तो हम फिफ्थ प्रिंस को देखते हैं जो कहते हैं कि मुझे पता है कि तुम्हारे पैर में लग गई होगी, चलो मैं तुम्हें कैरी करता हूँ। इसके बाद वो जियांग को उठाने के लिए होता है बट वो उसे उठा ही नहीं पाता। इसके बाद वो भागकर हाओजे के पास पहुंच जाता है और कहता है कि तुम्हें कहीं चोट तो नहीं लगी ना। वो उसे मेडिसिन देने लगता है और ये बात जियांग को पसंद नहीं आती। आफ्टर दैट वो उसे किक करती है और चली जाती है। यहाँ पर फिफ्थ प्रिंस की हालत ख़राब हो जाती है बिकॉज जियांग की किक से उनका जो पैर है वो फ्रैक्चर हो गया होता है। वो डॉक्टर को दिखाता है, तभी डॉक्टर कहता है कि ऐसा लग रहा है कि किसी डोंकी ने आपको किक मारी है। तभी यहाँ पर फिफ्थ प्रिंस कहते हैं कि प्लीज़ ऐसा मत बोलिए, नहीं तो मेरी दूसरी टांग में भी मुझे किक मिलेगी। जियांग को पता रहता है कि शेफ तो कभी भी नई डिशेस नहीं बनाता, तो ये हो ना हो लीवे ही नहीं बनाई होगी। किचन से कुछ आवाज़ें आने लगती हैं। जब किचन में जाकर देखते हैं तो हम देखते हैं कि लीवे की नए एक्सपेरिमेंट से सारी किचन बर्बाद हो गई होती है और सारे के सारे वर्कर्स अपना काम कर रहे होते हैं। जैसे ही वो यहाँ पर इंचेंग को देखते हैं तो वहाँ का शेफ तो अपनी पार्टी बदल देता है और कहता है कि माय लॉर्ड मुझे माफ़ कर दीजिए, ये दरअसल योर हाइनेस कर रही थी, मैंने तो कुछ भी नहीं किया। इसके बाद इंचेंग कहता है कि इट्स ओके, उसे लीवे से कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं होती, भले वो कुछ भी करती रहे। इसके बाद लीवे आफ्टर दैट शेफ से गुस्सा होती है कि तुमने कितनी जल्दी पार्टी बदल दी। इसके बाद वो कहता है कि your highness I am really really sorry, please मुझे माफ़ कर दीजिए, दरअसल मैं काफ़ी डर गया था क्योंकि आपको थोड़ी ना माय लॉर्ड कुछ करेंगे, मेरा तो कर सकते हैं ना। तभी लीवी कहती है कि इट्स ओके। उसके बाद इंजन को आने वाले फेस्टिवल की तैयारियां करने का ज़िम्मा उसके डैड देते हैं। यहाँ पर इंजन काफ़ी ज़्यादा परेशान होता है बिकॉज आज तक उसने किसी भी ऐसे फेस्टिवल के लिए तैयारियां नहीं की होती हैं। तभी यहाँ पर लीवी उसे कहती है कि आप चिंता मत करिए, मैं सब कुछ संभाल लूँगी। इसके बाद लीवी सारी तैयारियां करती है और किंग क्वीन को सब कुछ पसंद भी आता है और लगे हाथ लीवी मौके पे चौका लगा देती है और कहती है कि क्या मैं घर चली जाऊँ बिकॉज मैं काफ़ी दिनों से गई नहीं हूँ। इसके बाद किंग काफ़ी खुश होते हैं तो लीवी को परमिशन दे देते हैं और लीवी खुश जाती है कि फाइनली अपने घर पर जाएगी, अपने मॉम एंड डैड से मिलेगी। लेकिन अगले ही शाम वो रूल ब्रेक कर देती है। वो दरअसल गार्डन में बिना किसी की परमिशन के आग लगा देती है और इसके बाद वो आग काफ़ी बढ़ भी जाती है। आफ्टर that जो क्वीन होती हैं वो उसकी परमिशन कैंसिल करवा देती हैं और उसके बाद ली वे रोने लगती है कि अपनी फैमिली से नहीं मिल पाएगी। इसका सॉल्यूशन इंजैंग निकाल लेता है और कहता है कि चिंता मत करो, तुम अपनी फैमिली से पक्का मिलोगी। आफ्टर that वो लीवी की फैमिली को ही यहीं पर बुलवा लेते हैं। दरअसल सबसे छुपकर वो कुछ बड़े बड़े बर्तनों में उन्हें बिठाकर यहाँ पर ले आते हैं। इसके बाद लीवी अपने मॉम एंड डैड से मिलकर बहुत ज़्यादा खुश होती है। यहाँ पर लीवी की मॉम एंड डैड कहते हैं कि मुझे लगता है कि तुम्हारे हस्बैंड तुम्हें काफ़ी अच्छे से ट्रीट करते हैं, सो यहाँ पर रहो और उनका ख्याल रखो। I know कि तुम कभी भी किसी का ख्याल नहीं रखती, बट इस बार कर सकती हो। लेवी कहती है कि हाँ ये तो सही बात है कि माय लॉर्ड मुझे काफ़ी अच्छे से ट्रीट करते हैं, बाकियों के अकॉर्डिंग तो काफ़ी अच्छे से, इसीलिए मुझे यहाँ पर अच्छा लगता है। तभी यहाँ पर उसके मॉम एंड डैड कहते हैं तो यहाँ पर एंजॉय करो, यहाँ के रूल्स काफ़ी स्ट्रिक्ट हैं और तुम्हारे लिए काफ़ी ज़्यादा ही स्ट्रिक्ट है, इसीलिए मुझे पता है तुम्हें कॉपरेट करने में दिक्कत होती होगी। लेकिन वो इस बात से काफ़ी खुश थे कि इंजेंग लीवी का इतना ख्याल रखता है। उसके बाद रात को लीवी और इंजेंग एक साथ एक बेड पर सोते हैं। यहाँ पर सिचुएशन काफ़ी ज़्यादा ऑकवर्ड थी तो साथ में अपनी पप्पी को भी सुला लेते हैं। इसके बाद हम अगले ही पल फिफ्थ प्रिंस को देखते हैं और जो कि जियांग के साथ रहते हैं। यहाँ पर वो जियांग के पास आता है और कहता है कि दरअसल जियांग हमारी परमिशन लेनी है, क्या मैं एक और वाइफ पैलेस में ला सकता हूँ? तभी जियांग कहती है कि अच्छा तुम्हें एक और वाइफ चाहिए। तभी फिफ्थ प्रिंस कहते हैं कि हाँ। इसके बाद जियांग कहती है कि ऑफकोर्स ले आना। और इसके बाद हम फिफ्थ प्रिंस को देखते हैं जिन्हें किंग से डांट पड़ रही होती है because Jiang अपनी कंट्री वापस लौट गई है और इसकी वजह से ये भी हो सकता है कि उन दोनों कंट्री के बीच में वॉर स्टार्ट हो जाए कि आखिर फिफ्थ प्रिंस ने ऐसा कहा कैसे, उन्हें दूसरी वाइफ चाहिए एक वाइफ होते हुए भी। इसके बाद वो फिफ्थ प्रिंस को डांट लगाते हैं कि जल्दी से जाकर जियांग को उसकी कंट्री से वापस लाओ, अगर तुम उसकी कंट्री से उसे वापस नहीं ला पाए तो तुम भी यहाँ से निकाल दिए जाओगे, because war होगा तो उसका ज़िम्मा भी को लेना पड़ेगा। और इसके बाद फिफ्थ प्रिंस इंजेंग और ली वेई को भी वहाँ पर जाने की परमिशन देते हैं कि उन तीनों को जाकर जियांग को कैसे ना कैसे वापस लाना है। आफ्टर that ये सभी भी जियांग की कंट्री जाते हैं और इसी के साथ हमारा ये पार्टी में ख़त्म हो जाता है। Thank you so much guys for watching.